जेहीं दोस्तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं इंडियन आर्मी में अगनीपत एसकीम के अंतरगत सकेंड बैज की भरती कब रिलीज किया जाएगा आप सभी को पता है अगनीपत के अंतरगत परतेक साल जो है आपका दो भरती का रैली आएगा इसके पहले परतेक साल एक एरो के लिए एक ही भरती का रैली आता था लेकिन अब जो है अगनीपत के तहट जो है परतेक साल आपका दो भरती रैली जो है देखने को मिलेगा यानि की दो badge में तो यहाँ पे first badge की जो आपका भरती का rally है वो आप सभी को पता है कि आ चुका है और उसकी form apply की last date भी समाप्त हो चुके हैं और काफी सारे ERO का rally भी complete हो चुका है हालांकि काफी सारे ERO का rally अभी December तक चलने वाला है लेकिन आज की इस वीडियो में जानेंगे कि second badge की आपका जो भरती है ओ कब तक आएगा और इसके अलावा second badge की जो आपका भरती अगनिपत एसकिम के अंतरगत रिलिज किया जाएगा उसमें क्या बदलाव जो है आपको दे Age Limit आप सभी का था Soldier GD के अंतरगत आप सभी को पता है Soldier GD के अंतरगत जो है first badge की जो भरती था उसमें जो है सारे 17 बरस से लेकर आपका 23 बरस तक Age Limit रखा गया था first badge की भरती में लेकिन यहाँ पे जो second badge की आपका भरती रिलिज किया जाएगा इसमें age जो है सारे 17 से लेक 21 बरस तक आपको देखने को मिलेंगे तो यहीं जो है एक बदलाव आपको देखने को मिलेगा Soldier GD के जो पोस्ट है उसमें क्योंकि उसमें बताया गया था कि Age Limit जो 23 बरस maximum है या केवल इस badge की भरती के लिए है बाकी आने वाले जितने भी वेकेंसी है सभी में 21 बरस ही रहे अब यहाँ पे बात करते हैं कि अगनीपत के तहत सकेंड बैज की जो भरती का नोटिफिकेशन है वह कप से रिलीज किया जाएगा अलग-अलग ARO का तो यहाँ पे मैंने आपको पहले भी बताये थे कि अगनीपत इसकीम के तहत जो है जितने भी भरती होने वाला है उसका क पहलेंडर में बताया गया था कि जो सकेंड बैज का आपका भरती है सकेंड बैज के लिए जो अगनीपत इसकीम के अंतरगत भरती है वह जो है आपको फरवरी 2022 में देखने को मिल जाएगा यानि कि फरवरी 2022 में जो है सकेंड बैज की जो भरती का रहली है वह आपको देख देखने को मिलेगा क्योंकि यहां पे आप सभी को बता दे 15 जनवरी तक जो है जितने भी 1st badge की आपका भरती रिलीज किया गया है उनका सभी details यानि की complete जो है 15 जनवरी तक complete करा लिया जाएगा यानि की 15 जनवरी को last return exam है अगनीपत के 1st badge की भरती का तो उसके बाद जो है फर लेकर इंडिया नारेमी के तरफ से calendar रिलीज किया गया था जिसमें साबसा बताया गया है कि second badge की भरती आपका फरवरी 2022 में आएगा तो आप सभी जो है अगर आपके एरो का रिली समाप्त हो चुका है और आपका selection नहीं हुआ है तो आप सभी second badge की तयारी सुरू कर क्योंकि ये भी भरती आपको बहुत जल देखने को मिलेगा और good news ये है कि परतेक साल जो है आपको दो भरती का रैली अब देखने को मिलेगा जो की पहले एक होता था लेकिन अब जो है दो होगा क्योंकि job की जो period है उसे घटा दिया गया है इसलिए जो है post की संख्या increase तो परतेक साल दो भरती आपका conduct कराया जाएगा तो आई होप आप सभी समझ गए होंगे और एक ही बदलाव आपका होगा कि वलेज लिमिट में बाकी सभी कुछ सेम रहेगा तो कोई भी सवालों कमेंट सेक्शन में बताइएगा फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में प्ता के लिए जहिंद बंदे मातरम